यो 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 secret Invasion का दूसरा एपिसोड आ गया है और इस एपिसोड में खास बात यह है कि इसमें बहुत कुछ रिवील हुआ है, जैसे कि ये लोग यहाँ क्यों हैं, कैसे हैं, इनकी दुनिया का क्या हुआ।
वैसे मेरे पिछले वीडियो में मैंने ऑलमोस्ट प्रेडिक्शन कर ली थी,
यानी secret Invasion के पहले एपिसोड के रिव्यू वीडियो में। अगर नहीं देखा है तो जाके देख लो, लिंक डिस्क्रिप्शन में पड़ी हुई है। और इस वाले एपिसोड में जो भी कुछ हुआ उन सबको समझाने की कोशिश करूंगा मैं इस वीडियो के दौरान। लेकिन शुरू करने से पहले PlanetMovies के एक और नए चलचित्र में आप सभी का स्वागत है, जहाँ आज हम secret Invasion के दूसरे एपिसोड का रिव्यू करेंगे। लेकिन चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। आगे बढ़ने से पहले मैं बता दूं, इस वीडियो में सीरीज से रिलेटेड spoilers होने वाले हैं, तो अपना अपना देख लेना। तो सबसे पहले तो एपिसोड की शुरुआत होती है 1995 से, जब Nick Fury को पहली बार स्क्रल्स के बारे में पता चलता है। आगे चल के 1997 में Nick Fury and general Talos सभी स्क्रल्स से वादा करते हैं कि वो उन्हें एक नया प्लेनेट दिलाएंगे। ग्राविक से पहले स्क्रल्स का जनरल टेलोस था और वही Nick Fury पहली बार ग्राविक से मिलता है। उस दौरान हमें यह भी बताया गया कि कैसे उनका प्लेनेट बर्बाद हुआ था। एपिसोड में हमें बताया जाता है कि क्रीस नामक एक और एलियन स्पीशीज थी जिन्होंने स्क्रल्स के प्लेनेट पर वार शुरू की थी, जिससे प्लेनेट के स्क्रल्स को उनका घर छोड़ के वहां से भागना पड़ गया था और वो सारे स्क्रल्स अर्थ पे आ गए थे, जिनमें देख के लगता है सारे स्क्रल्स बागी बन चुके हैं। लेकिन टेलोस का कहना है कुछ अच्छे स्क्रल्स अभी भी मौजूद हैं, मगर सीरीज में तो दिखाया नहीं गया। खैर उसके बाद से एपिसोड अपने प्रेजेंट में आता है, जहाँ पर इसका पिछला एपिसोड खत्म हुआ था, यानी मैक्सिको में जहाँ पर ग्राविक ने बॉम्ब ब्लास्ट किया था और कहानी आगे कंटिन्यू होती है। तो ये एपिसोड देखने के दौरान मुझे ज्यादा कुछ डिफरेंस नहीं दिखा इसके पुराने यानी पहले एपिसोड से। हाँ, इस एपिसोड में Nick Fury के जोक्स मुझे पुराने वाले Nick Fury की वाइब जरूर से दे रहे थे। इस वाले एपिसोड में मैंने जो नोटिस करा वो है हमारी प्यारी मदर ऑफ ड्रैगन के चेहरे में झुर्रियां आ गई हैं। छत्तीस साल के एमिलिया मुझे इस रोल में बिल्कुल अच्छी नहीं लग रही थी। यार कम से कम उन्हें एक अच्छी सुपर हीरो के रोल में कास्ट कर दिया होता, वो ऐसी छोटी मोटी रोल में बिल्कुल भी सूट नहीं करती। बाकी इस एपिसोड में पीजी थर्टीन की हदों को पार करने की कोशिश की गई है और उस सीन ने मुझे सदमे में डाल दिया है कि मैं Marvel की पिक्चर ही देख रहा हूँ ना। मगर जो भी हो, ये सीरीज मुझे काफी इंटरेस्टिंग लग रही है। हालांकि इसका प्लॉट मुझे Falcon and the Winter Soldier की वाइब दे रहा था, मगर Marvel का शो है, फॉलो तो करना पड़ेगा। बाकी सीरीज की इंट्रो थोड़ी अजीब है मगर चलता है। इस एपिसोड को मैंने Hindi डब में देखा है एंड Hindi डबिंग उतनी बुरी नहीं है। इसके अलावा बीच बीच में ये एपिसोड बोर भी करती है।
इस एपिसोड की लेंथ कम से कम पचास मिनट की है, लेकिन जो भी हो आखिर में मजा आना चाहिए।
इसका अगला एपिसोड नेक्स्ट वेडनेसडे को डिज्नी प्लस पर रिलीज होती रहेगी और फर्स्ट एपिसोड का रिव्यू देखने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक को क्लिक करें।
और यहाँ पर मैं अपने वीडियो को खत्म करता हूँ। मैं मिलूंगा आपसे अगले किसी वीडियो के साथ में, तब तक के लिए गुड बाय।